नमस्कार मित्रों, मैं हूँ डॉक्टर hariniwas। चैनल का नाम है sanskrit sahitya evam sanskriti। महाभारत अनुशासन पर्व चल रहा है। दान पुण्य की बातें चल रही हैं, दान करना चाहिए। हमने गौदान के बारे में भी जाना, बहुत सारी कथाएँ हमने सुनी हैं। दान लेना चाहिए, नहीं लेना चाहिए, इसको लेकर के भी बातें सुनी हैं। लेकिन एक बात निश्चित है कि ये संसार दाताओं के ऊपर टिका हुआ है। लेने वालों का एक अपना महत्व है। श्रेष्ठ लेने वाले मिलें तो दाता का कल्याण हो जाता है, ये बिल्कुल सच है। लेकिन अगर दान करने वाले ना हो तो ये संसार जो है, जिस रूप में आज आप इसको देख रहे हैं ना, ये इस रूप में आपको देखने को नहीं मिलेगा। दान करने वालों ने सरोवर बनवाए हैं, दान करने वालों ने मंदिर बनवाए हैं, दान करने वालों ने विद्यालय बनवाए हैं, दान करने वालों ने धर्मशालाएँ बनवाई हैं, दान करने वालों ने इतना कुछ किया है कि जिसके कारण इस संसार में लोगों का जीवन सरल बना है। अगर आज जैसी ही संस्कृति हमारे प्राचीन काल की रही होती, जो संस्कृति आज हमारी बन गई है। आज आप देखिए हर गाँव में एक होटल है, हर छोटी छोटी जगह पे भी होटल बन गए हैं। जहाँ होटल नहीं है वहाँ लोग बाग अपने घर में एक रात रुकने के लिए उसका भी पैसा ले लिया करते हैं। इस प्रकार के भी उन्होंने अपने यहाँ रूम बना रखे हैं, ऐसी व्यवस्थाएँ भी कर रखी हैं। क्योंकि आज किसी को अतिथि देवो भव में रस नहीं है। क्योंकि अतिथि अगर आपके यहाँ आपकी बुआ जी आ गई, आपके यहाँ आपके चाचा जी आ गए, आपके यहाँ मामा मौसा आ गए, तो इनकी हमारे यहाँ गणना अतिथि में नहीं हुआ करती थी। आपका मित्र कोई आपके यहाँ आ गया तो इसकी गणना हमारे यहाँ अतिथि में नहीं हुआ करती थी। अतिथि का तात्पर्य ही यह है कि जिसको आप जानते नहीं हैं और जो अचानक आपके यहाँ आकर के पहुँच गया है, उसी को अतिथि कहा जाता था। आपकी बुआ जी आपको बता के आती हैं, पत्र लिखती हैं। आज के जमाने में तो पत्र कौन लिखता है, आपको मोबाइल से कह दिया जाता है कि हम आ रहे हैं और वो आ गए, तो उनको अतिथि नहीं कहा जाएगा। अतिथि का तात्पर्य हुआ करता था जिसको आप भी नहीं जानते हैं और जिसके आने की तिथि भी तय ना हो, और फिर भी आप उसका स्वागत सत्कार करते हैं, आप उसका आदर सम्मान करते हैं, तो वो व्यक्ति जब एक अजाने अनजान व्यक्ति के पास से इस प्रकार का आदर सम्मान प्राप्त करके जाता था तो उसके हृदय से जो आशीर्वाद निकलते थे वो आशीर्वाद व्यक्ति के लिए बड़े कल्याणकारी हुआ करते थे। जहाँ किसी के पास से आप ये आतिथ्य सत्कार स्वीकार करने की स्थिति में ना हो तो बड़े-बड़े सेठ लोग धर्मशाला वगैरह बनवाया करते थे कि वहाँ जाकर के कोई भी व्यक्ति रुक सकता है। आजकल तो धर्मशाला में भी व्यवस्था के नाम पे होटल जितने चार्ज लिए जाते हैं। चलिए हम विषय पे आए। यहाँ चर्चा चल रही है कि दान जब दिया जाए तो जरूरतमंद को उसको जिस चीज की जरूरत है उसका दान उसको दिया जाए तो उसका एक विशिष्ट फल हुआ करता है। जैसे विद्यार्थी है तो उसको पुस्तक का दान कीजिए, उसकी फीस का दान कीजिए, ये उसके लिए अच्छा है। इसी प्रकार से जिस व्यक्ति को जिस चीज की जरूरत है, अब इसमें एक कथा छत्र और उपाहन के संदर्भ में आती है, यानी जूतों का दान करने की और छत्र का दान करने का जो महत्व है और वो कहाँ से शुरू हुआ, इनकी उत्पत्ति कैसे हुई, इसके संदर्भ की एक कथा सुनते हैं। जमदग्नि ऋषि का नाम आप सबने सुना हुआ है, परशुराम जी के पिता थे। इनको भी वास्तव में तो परशुराम की जगह इन्हीं को क्षत्रिय तुल्य बनना था, लेकिन चूँकि इनकी माता ने ये वरदान ले लिया था कि मेरे पुत्र के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए, मेरा पुत्र तो संपूर्ण ब्राह्मण ही उत्पन्न होना चाहिए, उसका पुत्र क्षत्रिय गुणों से युक्त होगा तो भले हो जाए। लेकिन फिर भी ब्राह्मण हो, क्षत्रिय हो, वैश्य हो, शूद्र हो, सभी को खेलने में तो एक आनंद आता है। एक दिन धनुष इनके हाथ में है, बाण ये प्रत्यंचा पे चढ़ाते हैं और बाण चला देते हैं। पत्नी रेणुका है, वो बार बार दौड़ के जाती है, बाण को उठा के लेके आती है और इस प्रकार से ये खेल खेल रहे हैं। आनंद आ रहा है। जब वो बाण चलता तो साय सन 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 आवाज आती है। उस आवाज को सुनकर के रेणुका जैसी पत्नी है, आज्ञाकारिणी सती पतिव्रता, वो दौड़ के जाती है, बाण को उठा लाती है। दो दो तीन तीन बाण चला दिए जाते हैं, दो दो तीन तीन बाण वो उठा के लेके आती है। चल रही है प्रक्रिया। अब खेलते खेलते सुबह से दोपहर हो गई, दोपहर हो गई, सूर्य तपने लग गया, सूर्य तपने लग गया तो अब तो भैया धूप में दौड़ के जाना, बाण उठा के लाना, आप तो अपनी जगह पे बैठे हुए हैं, वहीं से बाण चला दे रहे हैं। लेकिन रेणुका जब दौड़ के जाती है तो अब तो नीचे पृथ्वी भी गर्म हो गई। उस समय तो जूते चप्पल थे नहीं, यहाँ तो जूते चप्पलों की उत्पत्ति के संदर्भ की ही ये कथा है। तो जूते वगैरह थे नहीं कि वो पहन करके वो हों, ना ही सिर पे कुछ इस प्रकार का था कि जिसकी वजह से सिर ना तपे। तो बड़ी ही दिक्कत हो रही है। वो आप तो अपनी जगह पे बैठ के बाण चला देते हैं, बाण गया, अब वो कभी किसी पेड़ की छाया में थोड़ी देर रुकते रुकाते जाके दौड़ के जाती है, बाण लेके आती है। अब डर ये भी लग रहा है कि जमदग्नि जैसे ऋषि जो बड़े तेजस्वी हैं, सप्त ऋषियों में इनकी गणना होती है, कल ही हमने इनके बारे में जाना था, और वो कहीं क्रोधित हो गए और तो लेने के देने पड़ जाएँगे। पत्नियों को वैसे भी पति से उस जमाने में तो बड़ा डर लगा करता था, आजकल तो पति ही पत्नियों से डरते हैं, वो एक अलग बात है। तो जमदग्नि ऋषि के भय से व्याकुल वो जल्दी जल्दी आती तो थी, लेकिन कितने बार ऐसा किया जाए। तो जब बहुत तप गई तो एक वृक्ष के नीचे थोड़ा विश्राम करते हुए, थोड़ा सुस्ता करके जब वो आती है तो पूछते हैं कि भाई क्या बात है, आप इस प्रकार से इतनी देर क्यों लगा रहे हैं? पहले तो आप बड़ी जल्दी दौड़ के जाती थी और बाण लेकर के आ जाया करती थी।
तब उसने कहा कि महाराज, इतनी ज़्यादा गर्मी है, सिरस तावद प्रदीप्तम में मेरा सिर ऐसा लग रहा है जैसे जला जा रहा है। पादौ चैव तपोधन है और तपोधन मेरे पैर भी, आप ये समझ लीजिए कि बस छाले पड़ने की तैयारी है, इस प्रकार की स्थिति मेरे पैरों की भी हो गई है। तो सूर्य तेजो निरुद्धा हम वृक्ष छायम समासिता, इसलिए सूर्य के इस ताप से, इस सूर्य की किरणों से बचने के लिए मैं थोड़ी देर वृक्ष की छाया में रुक गई और इसी वजह से मुझे आने में विलंब हो गया है। अब तो जैसे ही जमदग्नि ने रेणुका के मुँह से ये बात सुनी कि सूर्यदेव के इस कठोर ताप की वजह से, इन किरणों की वजह से, इस गर्मी की वजह से मेरी पत्नी को इतनी पीड़ा हुई है, तो वो तुरंत ही इस निर्णय पे पहुँच जाते हैं। अध्ययनम दीप्तिकरणम रेणुके तब दुखदम। हे रेणुका, तुमको दुख देने वाले, तुमको इस प्रकार से तपाने वाले, आज ही मेरे बाणों के प्रहार से इन सूर्यदेव को मैं धराशायी कर दूँगा। अब भैया सूर्य को प्रगाने का निर्णय करके इन्होंने तो अपने धनुष और बाण लेकर के तैयार हो गए। जिस दिशा में सूर्य की गति है उसी दिशा की तरफ़ ये तैयार हैं अपने बाण चलाने के लिए। ऐसे में सूर्यदेव एक ब्राह्मण का रूप धारण करके इनके पास आकर के पहुँच जाते हैं। आपको कथा में कुछ बातें ऐसी लगेंगी, लेकिन हर कथा का एक अपना महत्व होता है। उसके महत्व को जब हम देखेंगे तब हम इसकी चर्चा करेंगे। सूर्यदेव ब्राह्मण का रूप धारण करके इनके पास आ जाते हैं और इनसे कहते हैं कि ऋषिवर, आप बताइए तो सही कि सूर्य ने आपका अपराध क्या किया है। भाई उसको जो कहा गया है, जो उसको आज्ञा दी गई है कि इस तरीके से आपको चलना है, उसी प्रकार से वो चल रहे हैं। और वो जब इस प्रकार से चल रहे हैं, इसी की वजह से बरसात होती है, इसी की वजह से सभी औषधियाँ और जितनी भी चीजें हैं वो सब इसी की वजह से आपको प्राप्त होते हैं। तो इसमें सूर्य ने आपका अपराध क्या किया है? भाई उनको जो आज्ञा दी गई है उसी आज्ञा के अनुसार वो उस आज्ञा का पालन कर रहे हैं। जितनी औषधि, जितने प्रकार के इस संसार के शुभ कार्य हैं, क्योंकि अगर इस प्रकार से बरसात नहीं होगी, अगर इस प्रकार से सभी औषधियाँ और सभी खेती वगैरह नहीं होगा, तो फिर आप मान लीजिए कि व्रत, उपनयन, ये जितने संस्कार वगैरह हैं ना, सब बंद हो जाएँगे। क्योंकि सूर्य की इन किरणों के कारण ही मेघ बरसात करते हैं, सूर्य की इन किरणों के कारण ही ये जितनी औषधियाँ हैं, जितनी प्रकृतियाँ हैं, जितने तत्व हैं, फल पुष्प इत्यादि हैं, वो सब कुछ आपको प्राप्त होते हैं।
तो शास्त्रों में जो विहित है वही कार्य सूर्यदेव करते हैं। फिर आपको ऐसा क्यों लग रहा है कि उन्होंने कुछ गलत किया है आपके साथ? और किया है तो आप बताइए कि क्या गलत किया है। अब जमदग्नि ऋषि कहते हैं कि भले उनकी जो भी गति हो, लेकिन मेरी पत्नी को इससे पीड़ा हुई है और मैं अपनी पत्नी को दुखी नहीं देख सकता हूँ, इसलिए अवश्य ही सूर्य को दंड दूँगा। तब सूर्यदेव ने कहा कि देखिए, आप जिन पे निशान बना चलाने जा रहे हैं, आपका निशान तो चंचल है, वो तो गतिमान है, आप उनका निशान ताकेंगे कैसे? चलम निमित्तम विपर से सदा सूर्य से गच्छता कथम चलम भेदस्यति त्वम सदायांतम दिवाकरम। ये सूर्य तो हमेशा चलते रहते हैं, तो इस जो चलायमान है ऐसे सूर्य के ऊपर आप अपने बाणों का संधान कर भी लेंगे तो उसका लक्ष्य भेद किस प्रकार से करेंगे? और सूर्य की गति कुछ ऐसी तो है नहीं कि हाँ सामान्य गति है, धीरे धीरे कुछ हिल रहा है, आप उसको बाण से मार लेंगे। अब देखिए, ये सवाल तो बहुत सही था, लेकिन जब तक नहीं तो ऋषि और विद्वान है तो कहते हैं स्थिरम चापी चलम चापी जाने त्वाम ज्ञान चक्षुषा। मुझे पता है कि आप चल भी हैं और आप स्थिर भी हैं, यानी वैसे तो सूर्य गति करता रहता है, लेकिन मध्यान्ह का जब समय आता है उस समय जो थोड़ी सी सेकेंड्स के लिए सूर्य की गति अवरुद्ध होती है, वो अपनी जगह पे जो स्थिर होते हैं, मुझे वो समय पता है। मध्यान्हे वही निमेषार्धम, अर्ध निमेष के लिए जो मध्यान्ह के समय दिवाकर आकाश में स्थिर होते हैं ना, तत्र भेत्स्यामि सूर्यम त्वाम न मे अत्रास्ति विचारणा। मैं उस समय तुम्हारा वेधन करूँगा। ब्राह्मण के वेश में सूर्य हैं, सूर्य को पहचान भी गए हैं और स्पष्ट सूर्य से कह रहे हैं कि उस समय मैं तुम्हारा भेदन करूँगा, तुम खुद को बचा पाओ तो बचा लो। अब सूर्यदेव कहते कि भैया ये तो ऋषि जो हैं, ये तो गले पड़ने वाली बात आगे मुश्किल वाली समस्या खड़ी हो गई, क्योंकि इनसे बहस करने से कोई फायदा नहीं है, तो उनके चरण पकड़ लेते हैं। असंशयम माम विप्र से भेद से, से धन्विदाम। आप धनुषधारियों में श्रेष्ठ हैं, आप अवश्य ही इस कार्य को कर सकते हैं, मुझसे जो भी अपराध हो गया है मैं आपकी शरण में आया हूं, मुझे माफ कर दो। देखिए, जब ये, ये एक समझने वाली बात है, चाणक्य नीति में भी लिखा है, महाभारत में भी लिखा है, सभी जगह इस चीज का उल्लेख पाया जाता है। और नीति पर ग्रंथ हमेशा इस बात को कहते हैं कि शस्त्र भृताम, जिसके पास शस्त्र हो, ऐसे व्यक्ति के साथ बहस नहीं करनी चाहिए, उस चीज को खत्म करना चाहिए। अब जमदग्नि इस समय धनुष बाण लेकर के क्रोध में तैयार हैं, ऐसे में सूर्यदेव उनके साथ अगर बहस करने लग जाएँ तो परिणाम सूर्यदेव के लिए अच्छे नहीं आने वाले हैं। इस बात को जानते हैं तो वो क्षमा याचना करते हैं, कहते हैं कि ये ऋषिवर, अब जो हो गया उसको अगर आप हमें क्षमा कर दें तो तुरंत ही ऋषि कहते हैं कि अगर आप हमारी शरण में आए हैं तो फिर तो आप निश्चिंत हो जाइए, क्योंकि शरण में आए हुए के तो लाख अपराध हो तो भी माफ़ कर देने चाहिए। ऐसे व्यक्ति के साथ कभी भी दुर्व्यवहार नहीं करना चाहिए जो आपकी शरण में आ गया है। अब आप हमारी शरण में आ गए इसलिए आप निश्चिंत हो जाइए। इस प्रकार से सूर्यदेव को निश्चिंत तो कर दिया, लेकिन वो पीड़ा उनके मन में अभी भी है कि अगर मेरी पत्नी फिर बाण उठाने जाएगी तो सूर्य की किरणों से उसको, तब सूर्यदेव कहते हैं, महर्षि शिरस्त्राणम छत्रम मद रश्मि वारणम। मैं आपको मेरी किरणों से बचने का उपाय बताता हूँ। देखिए, सिर के ऊपर छत्र लगा लीजिए तो मेरी किरणों की असर नहीं होगी, और पैरों में पदभ्याम चा त्राणार्थम चर्म पादुके, और पैरों की रक्षा के लिए चमड़े की पादुकाएँ, यानी चप्पल वगैरह या जूते वगैरह जो भी चमड़े से बने हुए हैं, वो पहने जा सकते हैं। अगर उनका धारण किया जाए तो फिर हमारी गर्मी से बचा जा सकता है। तो इस प्रकार से सूर्य की प्रभाव से बचने के लिए, सूर्य की किरणों से बचने के लिए इन दो चीज़ों की उत्पत्ति स्वयं सूर्यदेव के बताने के अनुसार हुई है। तो ये कथा जो थी, आपको बहुत सारी कथाएँ छोड़ दी, बहुत सारी चीज़ें छोड़ दी, ये आपको क्यों सुनाई? देखिए, एक तो ये है कि ऋषि जो है वो अपनी पत्नी को कितना प्रेम करते थे कि उसके लिए वो सूर्य को भी दंड देने के लिए तैयार है। अब देखिए, सूर्य का कोई अपराध नहीं है, वो तो अपनी ड्यूटी कर रहे हैं। तो कई बार आप निरपराध हों, फिर भी जमदग्नि जैसा अगर कोई दंड देने के लिए तैयार हो तो आपको इस चीज़ का ख्याल करना चाहिए कि भाई उनके साथ आप कहें कि मेरी कोई गलती ही नहीं है तो मैं क्यों माफ़ी मांग लूँ? ऐसा नहीं होना चाहिए। बड़े बुज़ुर्गों के सामने माफ़ी मांग लेने में कभी भी हम छोटे नहीं होते हैं, हमारी गलती हो या ना। ये भी समझने की बात है। और सबसे महत्वपूर्ण बात जो है वो ये है कि दान धर्म से ये पृथ्वी टकी हुई है और दान धर्म करने के समय हमें इस चीज़ का ख्याल अवश्य कर लेना चाहिए कि जिसको जिस चीज़ की ज़रूरत है। अगर सूर्य की गर्मी से कोई तप के आ रहा है और उसको पानी पीना है, उस समय आप उसको चाय पिलाएँ, उसको चाय की ज़रूरत नहीं है, उसको पहले पानी चाहिए। हाँ, पानी पी लिया, उसका मन शांत हो गया, अब उसको ऊपर से चाय पिलाएँ, खाना खिलाएँ, जो भी करें, वो बात की बात है। तो जब भी आप दान करने बैठते हैं तो इन चीज़ों का ख्याल अवश्य करें कि आप कहाँ, किसको, किस प्रकार की चीज़ों का दान करने जा रहे हैं और उसमें उसकी उपयोगिता का ख्याल अवश्य रखना चाहिए। यहाँ गर्मी से बचने के लिए छाते का दान किया जाता है, और साथ में चप्पल वगैरह का भी दान किया जाता है और इनका बड़ा ही महत्व माना गया है। खैर, यहाँ तो पूरे श्राद्ध पक्ष की बात की गई है। यहाँ तो हर वस्तु के दान का एक महत्व है और हर वस्तु का दान करके व्यक्ति को उससे क्या फल प्राप्त होते हैं, अगर ये सब कुछ आपको जानना है तो अनुशासन पर्व आपको पढ़ना चाहिए और दान धर्म की महिमा को आपको जानना चाहिए। चलिए, इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में हम क्यों व्यक्ति शतायु होता है, क्यों व्यक्ति अल्पायु होता है, कौन से कर्म करने से हम दीर्घायु होते हैं, कौन से कर्म करने से हमारी मृत्यु जल्दी आ सकती है, उन सब बातों के बारे में जानेंगे। धन्यवाद। मैं हूं डॉक्टर hariniwas और चैनल का नाम है sanskrit sahitya evam sanskriti। Mahabharat है, अनुशासन सिखाया जा रहा है। चलिए, हमें शतायु होना है, सौ साल तक जीना है, तो उसके लिए किन अनुशासनों का पालन करना है, कल का वीडियो अवश्य देखें। धन्यवाद।